हूँ पूजा त्रिपाठी आपके साथ और आप देख रहे हैं Aaj Ka Bazaar. और इस शो में हम आपको देंगे मार्केट का एक क्विक रिकैप, दिन भर का एक्शन किस तरह से रहा, कौन कौन सी अहम खबरें आई बाजार के दौरान, इस पर भी हम आगे चर्चा करेंगे। और दिग्गज मैनेजमेंट का क्या, दिग्गज मार्केट एक्सपर्ट्स का क्या व्यू बन रहा है बाजार पर, ये भी हम आगे आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले बाजार पर नजर डाल लेते हैं। और आज दिन भर हमने देखा बाजार अच्छी मजबूती के साथ कारोबार करा था। निफ्टी में लगातार दूसरे दिन हमने मजबूती देखी, करीब 111 अंक ऊपर की Closing हमने देखी। लेकिन वहीं दूसरी तरफ Bank Nifty में वीकनेस थी और 80 अंकों की कमजोरी यहां पर Bank Nifty में देखने को मिली है। और आज मेटल, IT और एनर्जी शेयरों से सपोर्ट था। इसके अलावा और कौन-कौन से सेक्टर आज चल रहे थे, कौन-कौन से स्टॉक्स में एक्शन था, ये भी समझ लेते हैं। प्रियंका हमारे साथ जुड़ चुकी हैं पूरा अपडेट लेकर। प्रियंका बताइए।
देखिए, आज मेजरली तो आपको दो तीन पॉकेट्स थी जिनके वजह से तेज़ी देखने को मिली, क्योंकि निफ्टी को आप देखें तो वो हरे निशान के साथ तो बंद हुआ, लेकिन बैंक्स एंड फाइनेंस दिन भर में एक वॉलेटाइल मूव के साथ बहुत बड़ी नहीं बट एक रेंज में थे, एक छोटी रेंज में थे, लेकिन बैंक्स एंड फाइनेंशियल से कोई बड़ा कंट्रीब्यूशन है। बड़ा कंट्रीब्यूशन आज दिन भर से जो सस्टेन मूव रही थी वो थी IT, और दूसरी बड़ी पॉकेट थी जिसमें ग्रेजुअली तेजी बढ़ी वो था अडानी पैक। इनफैक्ट आप अदान निफ्टी के पहले पांच बड़े काउंटर्स की बात करें तो उसमें top two counters with big move like Adani Enterprise अठारह उन्नीस परसेंट की मूव, दूसरा जो स्टॉक था वो आपका अडानी पोर्ट्स था। इसी तरह से आप मिड कैप में भी आप बात करें तो वहाँ अडानी विल्मर था। तो मूव, बड़ी जो मूव थी ये दो पैक से ज़्यादा देखिए, अडानी पैक से, IT से। सपोर्ट आपको कुछ और रिकवरी ट्रेड्स भी देखने को मिली, जैसे कि डिविस लैब में आपने देखा कि वहाँ पर नंबर्स के बाद बाजार को जिस तरह की उम्मीद थी नंबर्स उसी तरह के आए और बहुत समय से दबाव था स्टॉक पे, तो वहाँ एक रिकवरी ट्रेड अटेम्प्ट हुआ। होटल्स एंड माफ कीजिए हॉस्पिटल्स, डायग्नोस्टिक, या इस काउंटर स्पेस में भी आपको एक ठीक ठाक सी मूव दिख रही है और वो भी एक तीसरा कंट्रीब्यूटिंग सेक्टर था। Power space, power and energy space से तेजी थी। रिलायंस का सपोर्ट था, कोई बहुत बड़ी मूव नहीं आई पर एटलीस्ट कोई ड्रैगर नहीं था। इसलिए निफ्टी पर आप फिर भी ईज देख रहे थे, हरे निशान में निफ्टी बंद हुआ। एट द सेम टाइम आप Bank Nifty में देखें तो वहां थोड़ी सी दबाव देखने को मिला, लेकिन आप मिड कैप और स्मॉल कैप वहां लगातार मूव थी। मिड कैप में कई स्टॉक्स बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, बालाकृष्णा इंडस्ट्री, डिक्सन टेक जैसे स्टॉक्स। ऐसे आप अगर स्मॉल कैप स्टॉक में बात करें वो भी दूसरे दिन था, तेजी रही। यहाँ पे एलगी इक्विपमेंट, सुजलॉन, इन स्टॉक्स में आपको देखने को मूव मिली। मेटल पैक में भी सिलेक्टिव मेटल्स में अच्छी मूव देखने को मिली और इनफैक्ट ये टॉप सेक्टोरल गेनर भी दिखा। तेरह में से पंद्रह काउंटर्स अगर आप मेटल स्पेस की बात करें तो वो हरे निशान के साथ बंद हुए। मिड कैप IT में अगर आप बात करें तो वहाँ पर L T I, Mindtree, Persistent जैसे स्टॉक्स ने अच्छा कंट्रीब्यूट किया। फार्मा में डिविस लैब की वजह से आपको तेजी वापस लौटती हुई दिखाई दी। दूसरे जो स्टॉक्स थे उसमें अरबिंदो फार्मा जैसे स्टॉक्स वापस आए। पीएसयू बैंक्स की तरफ से थोड़ा सा दबाव था और पीएसयू बैंक्स में आपको फिर से जो बड़े ड्रैगर्स दिखे मिड कैप पीएसयू में, उसमें आपको Punjab and Sind, Union Bank जैसे स्टॉक्स में मूव थी जो डिसअपॉइंट कर रही थी, वहाँ से थोड़ा सा प्रेशर आया, ज़्यादा बड़ा नहीं but minor pressure. Midcap में और जो दूसरे कुछ और काउंटर्स थे जिनकी जिनकी मूव्स नोटिसेबल रही, वो था एक बालाजी अमाइंस नंबर्स के बाद और मोरओवर सारे independent almost multiple independent directors ने वहाँ रिजाइन किया, वो एक रीज़न रहा कि हमने देखा सीमेंस बालाजी अमाइंस पर नौ परसेंट तक की गिरावट देखी, थोड़ा सा ट्रेड लास्ट आवर में रिकवर हुआ। लेकिन इसी तरह से सीमेंस अपने पेरेंट कंपनी को दो सब्सिडरी सेल ऑफ करेगा, शेयर सेल करेगा और ट्रांसफ़र करेगा, और वो वैल्यूएशन को लेकर बाजार को थोड़ी सी चिंताएँ थी, पसंद नहीं आई वैल्यूएशन जिस मोड पर हो रही है। और प्लस अब बात ये हो रही है कि जिस बिजनेस को सेल ऑफ कर रहे हैं उसके लिए शायद अब टेलविंड्स हैं, तो ऐसे समय पर डील को करना माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के लिए प्रॉफिटेबल सिचुएशन नहीं थी। तो ये ओवरऑल रैप था। आज बड़े क्यूज जो आएँगे वो ग्लोबल मार्केट से देखने को मिलेंगे, क्योंकि डेट सीलिंग को लेकर, उसके रेजोल्यूशन को लेकर क्या कुछ नई डेवलपमेंट आती है, इससे बाजारों की नजर है।
ऑलराइट, बहुत बहुत शुक्रिया प्रियंका आपका ये सारी जानकारी देने के लिए और पूरा मार्केट का अपडेट हमारे साथ शेयर करने के लिए। तो चलिए, ये तो बात हुई बाजार की, लेकिन अब कुछ और अहम खबरें आपके सामने रखते हैं जिनकी वजह से आज दिन भर एक्शन में आ, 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 बना रहा। आ, इस बीच 2000 की नोटबंदी को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा हलचल रही, काफ़ी ज़्यादा अपडेट आई मार्केट के दौरान और आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा कि 2000 के नोट को लाने का मकसद पूरा हो चुका है, इसलिए इसे वापस लेने का फैसला लिया गया।
It's a part of the currency management operations of the Reserve Bank. According to Section 27 of the RBI Act, the Reserve Bank is required to uh, required to uh, not issue notes which are excessively soiled, defaced or damaged. Under that section, for a long time, the Reserve Bank has been following what is called a clean note policy. It was introduced with the primary purpose of replenishing the currency which had been declared, you know, currency in the context of the 2016 November measure, which was undertaken by the government at that time. That purpose has been fulfilled. Enough notes in circulation of other denominations. Even the circulation of 2000 rupee notes, as we have explained, uh, has come down from its peak of six lakh seventy thousand, six lakh seventy-three thousand crores to about three lakh sixty-two thousand crores. So it's come down by more than uh, 50%, uh, by about 50%. More than adequate quantity of notes available, already printed. We have more than adequate quantity of printed notes already available in the system, not just with the RBI, but also at the currency chests which are operated by the banks. So there is adequate stocks available. हमने ये डेट दिया है कि 30 सितंबर तक आप रिटर्न करिए, चार महीने की समय है, कोई जल्दबाजी की जरूरत नहीं है। आराम से आपको जब भी टाइम हो आप नेक्स्ट चार, you know, सितंबर थर्टी तक आप आराम से आके उसको एक्सचेंज करिए या अमाउंट अपने अकाउंट में, खाता में डिपॉजिट कर दीजिए। तो इसीलिए चिंता की कोई कारण नहीं है। Demand of people, that is, some of it uh, will get deposited into bank accounts, some of it will be exchanged. So what is exchanged across the counter, it goes back immediately. What is deposited in the bank accounts depends on the account holders and the customers. If they want to withdraw, they will withdraw.
तो ये थे आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास नोट 2000 के नोटबंदी पर बात करते हुए। इस बीच दुनिया भर में दर, दरों में बढ़ोतरी पर अब ब्रेक लगने की संभावना दिख रही है और ऐसे में फिक्स इनकम निवेश को लेकर क्या रणनीति अपनाई जाए, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ एक्सिस म्यूचुअल फंड के को हेड फिक्स इनकम देवांग शाह जुड़ गए हैं। Devang, thank you so much अपना समय देने के लिए ET Now Swadesh को। आपसे जानना चाहेंगे कि आरबीआई ने तो इस बार ब्याज दरों में बढ़ोतरी नहीं की है, लेकिन फेड लगा, लगातार बढ़त कर रहा है और इस बार भी 25 बेसिस पॉइंट की बढ़त की। वहीं दूसरी तरफ ईसीबी ने अपने रेट्स मेंटेन रखे 3.75% पर और ऑस्ट्रेलियन बैंक्स ने अपने रेट्स बढ़ाए हैं। तो ये जो ग्लोबल सेंट्रल बैंकों की तरफ से सिनेरियो बन रहा है रेट्स को लेकर, उस पर आपका क्या आउटलुक बन रहा है और ऐसे में आप निवेशकों को क्या एडवाइस करेंगे?
तो आपने आ, सही बात करी कि आरबीआई ने अभी पॉज रखा है इंटरेस्ट रेट साइकिल पे। इन द अप्रैल पॉलिसी वो लोग ने पॉज डिसाइड करा और रेट्स, रेपो रेट्स और सारे रेट्स वो लोग ने स्टेटस को रखे साढ़े छह परसेंट पे। फेड की वो भी बात सही है कि फेड ने लास्ट आई थिंक हाइक करा है in the last monetary policy, in the last Fed policy. हमारा अंडरस्टैंडिंग ऐसा है कि जो ग्लोबल डेटा दिखाई दे रहा है, स्पेसिफिकली जो इंटरेस्ट रेट साइकिल के लिए जो महत्वपूर्ण रहते हैं, जैसे इकोनॉमिक आउटलुक, ग्रोथ आउटलुक कैसा दिख रहा है, इन्फ्लेशन आउटलुक कैसा दिख रहा है, हमें लग रहा है कि नियर टर्म इन्फ्लेशन सारी जगहों पे, आप, आप यूएस ले लीजिए, आप इंडिया ले लीजिए, डायरेक्शन इन्फ्लेशन का नीचे रहेगा। हमारा पर्सपेक्टिव ऐसा है कि ब्रॉडली इंटरेस्ट रेट साइकिल की पीक हो चुकी है और यहाँ से अभी इंटरेस्ट रेट डाउनवर्ड जाएँगे। जून पॉलिसी में हमारा अंडरस्टैंडिंग ऐसा है कि आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी पॉज पे रहेगा और फेड का भी एक बहुत स्मॉल प्रोबेबिलिटी है कि वो हाइक करे, लेकिन seventy, मोर देन 75% प्रोबेबिलिटी ऐसा है कि फेड भी पॉज पे ही रहेंगे। जहाँ वहाँ पे आई थिंक ग्रोथ आउटलुक काफी वीकनेस दिखाई दे रही है उसमें, और उसके वजह से आई थिंक फेड और स्पेसिफिकली फेड पॉज करना शुरू कर देंगे। और जैसे ही फेड पॉज करते हैं, I think markets specifically will start building in कि अभी जाके इंक्रीमेंटली फेड रेट कट करना शुरू करेंगे। तो हमारा अंडरस्टैंडिंग ऐसा है कि बाय दिसंबर 2023 हम लोग at least 150 to 200 basis के रेट कट एक्सपेक्ट कर सकते हैं यूएस फेड से।
ओके देवांग, लेकिन इंडियन बॉन्ड मार्केट जो रैली कर रहे हैं, क्या उससे ये अंदाज़ा लगाना चाहिए कि आरबीआई ने अब तक महंगाई के मोर्चे पर जो भी कदम उठाए, अब धीरे धीरे उसका असर दिखेगा, महंगाई में कमी दिखेगी, क्योंकि एडिबल प्राइस में भी कमी आई और कच्चे तेल में भी हम, कच्चे तेल के दाम में भी हम कमी देख रहे हैं।
तो आपने बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट दिया कि क्रूड प्राइसेस में डिक्लाइन आया है। एक्चुअली अगर आप देखेंगे तो इन्फ्लेशन में क्रूड का बहुत इंपॉर्टेंट महत्व रहता है। कोर सर्विसेज, कोर इन्फ्लेशन और ऑयल, ये सारे चीजों की वजह से इन्फ्लेशन में, इनफैक्ट इंडिया में फूड का भी बहुत इंपॉर्टेंट वेरिएबल रहता है, लेकिन क्रूड ऑयल से external sector, currency, current account deficit, inflation, ये सारे फैक्टर्स लिंक्ड होते हैं। डिस्पाइट uh, आपने अगर देखा होगा तो एक महीने पहले ओपेक ने आउटपुट कट करा था, लेकिन ऑयल प्राइसेस नीचे गई हैं। जनरली ओपेक आउटपुट जब कट करता है ऑयल प्राइसेस ऊपर जानी चाहिए, लेकिन बिकॉज ऑफ स्लो डाउन और स्पेसिफिकली अगर चाइना, जो चाइना इकोनॉमिक आउटपुट दिख रहा है, चाइना ग्रोथ साइकिल दिख रही है, चाइना ओपनिंग अप के बावजूद ग्रोथ साइकिल वीकनेस है, ग्लोबल ग्रोथ साइकिल वीकनेस दिखाई दे रही है, तो उसके हिसाब से कमोडिटीज में काफी डाउनवर्ड, प्राइसेस में काफी डाउनवर्ड प्रेशर है। हमारा अंडरस्टैंडिंग ऐसा है कि अगर आप इंडिया इन्फ्लेशन देखेंगे, next six to twelve months expectation of CPI हमारा अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से पांच टके के आसपास रहेगा। अगर आप पॉजिटिव रियल रेट अराउंड 100 125 बेसिस डाल देते हैं, हमारे अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से आरबीआई 12 महीने में 50 बेसिस का रेट कट कर सकता है। मार्केट ने वो थोड़ा-थोड़ा प्राइसिंग करना शुरू कर दिया है, इसीलिए आपने पीक जो मार्च में अराउंड 740 10 ईयर बॉन्ड डील्स इंडिया में 740 के आसपास थी, वहां से अभी वो 7% के आसपास होवर हो रही है। हमारा पर्सपेक्टिव ऐसा है कि जैसे जैसे ज्यादा रेट कट्स प्राइस इन हो गए, इन्फ्लेशन आउटलुक, और, और एक चीज बहुत महत्वपूर्ण है कि आरबीआई ने ग्रोथ प्रोजेक्शन जो किया है नेक्स्ट ईयर के लिए वो 6.5% के आसपास है। अगर ग्लोबल ग्रोथ स्लो डाउन हो रहा है, हमारा तरफ से अगर कंजम्पशन थोड़ा पीक आउट होने दिख रहा है और ट्रेंड नीचे की तरफ दिखाई दे रही है, तो हमारा पर्सनल पर्सपेक्टिव ऐसा है कि यहां से डायरेक्शनली ग्रोथ आउटलुक भी थोड़ा वीकन रहेगा। ग्रोथ आउटलुक वीकन, इन्फ्लेशन नीचे, आई थिंक आरबीआई अगर नहीं पर रेट नहीं भी काटे रेट्स, उसके बावजूद हम लोग 50 बेसिस से 75 बेसिस का रेट कट प्राइस करना शुरू करेंगे और उसके हिसाब से लॉन्ग बॉन्ड स्पेसिफिकली जो आज कर अराउंड 7% के आसपास ट्रेड हो रहे हैं, वो 6.60 से 6.75 के बीच में ट्रेड हो सकते हैं। तो वहां यहां से 30 से 40 बेसिस की और रैली दिखाई दे सकती है।
हम्म अच्छा, अगर यहाँ से यूएस यूएस फेड ब्याज दरों में बढ़ोतरी करती है तो आ, क्या ऐसे में माना जाए कि आरबीआई भी बढ़त करेगी या फिर हम महंगाई को लेकर अपने कंफर्ट जोन में आ चुके हैं और अभी फिलहाल आप कोई बढ़त नहीं देख रहे हैं आरबीआई की तरफ से?
सो uh, मेरा अंदाजा ऐसा ही है कि हमारे इन्फ्लेशन में काफी सुधार दिखा है। आरबीआई ने मेंटेन करा हुआ है कि ऑब्वियसली ग्लोबल फैक्टर्स के हिसाब से रेट्स बढ़ या घट सकते हैं अगर करेंसी पे बहुत प्रेशर हुआ तो, लेकिन उनका जो इंटरेस्ट रेट का ऊपर नीचे करने का जो डिसीजन रहेगा, जो रेट हाइक्स करने हैं या रेट कट करने हैं, वो लोकल फैक्टर्स पे डिपेंडेंट रहेंगे। और लोकल फैक्टर्स करंटली जो इन्फ्लेशन और ग्रोथ का जो ट्रेंड दिखाई दे रहा है, स्पेसिफिकली इन्फ्लेशन, वो काफी नीचे की तरफ दिखाई दे रहा है। हमारा अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से जो मैंने पहले बताया, नेक्स्ट 12 महीने का इन्फ्लेशन मंथ ऑन मंथ ले लीजिए, क्वार्टरली प्रिंट ले लीजिए, आई थिंक पांच टके के आसपास रहेगा। विथ दैट लॉजिक ऑफ पांच टका सीपीआई, हमारे अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से आरबीआई साढ़े छह के ऊपर रेपो रेट लेके जाना बहुत बहुत मुश्किल है। तो हाँ, पॉसिबल है कि फेड एक लास्ट हाइक करे, बट उसके बावजूद आई थिंक आरबीआई पॉज पे ही रहेंगे।
हम्म डेट में को लेकर भी अगर बात करें तो हम एक पूरा ही कंप्लीट साइकिल पूरा कर चुके हैं। अब यहाँ से आने वाले समय के लिए 10 साल के लिए, एक साल के लिए या फिर मीडियम टर्म आउटलुक आपका क्या है गवर्नमेंट बॉन्ड्स पर, और लॉन्गर टर्म की अगर बात करें तो आप निवेशकों को क्या सजेस्ट करेंगे?
सो, हमारा अंडरस्टैंडिंग है कि peak of interest rate cycle में लॉन्ग बॉन्ड्स काफी अच्छा करते हैं, तो उसमें इंटरेस्ट इन्वेस्टर्स जो इंटरेस्ट रेट साइकिल को खेलना चाहते हैं, आई थिंक वो ड्यूरेशन फंड्स के थ्रू वो लोग इन्वेस्ट करके, उसमें हमारा एडवाइस ऐसा है कि at this point of time जहां पे पीक हो गई है इंटरेस्ट रेट साइकिल, इन्वेस्टर्स निवेशक इन्वेस्ट ड्यूरेशन फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। हमारा व्यू एक साल के बाद टेन ईयर जी सेक पे विथ ऑपरेटिव रेट, जो हमारा अंडरस्टैंडिंग है कि 50 बेसिस का repo rate cuts price in हो जाएगा। हमारा पर्सनल पर्सपेक्टिव ऐसा है कि टेन ईयर बॉन्ड यील्ड्स जो करंटली अराउंड 690 से 7% के बीच में ट्रेड हो रही है, वो 660 675 बैंड में ट्रेड हो सकती है। हमारा हमने क्या पोर्टफोलियो में स्ट्रेटजी चेंज करी है, हमने थोड़ा ड्यूरेशन सब पोर्टफोलियोज में बढ़ा दिया है और लॉन्ग बॉन्ड्स का एलोकेशन थोड़ा बढ़ा दिया है। और इन्वेस्टर्स को हमारी advice at this point of time ऐसे रहेगी कि जो इंटरेस्ट रेट साइकिल को देख के short to medium term funds बहुत अच्छे दिख रहे हैं जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स है फिक्स्ड इनकम में, और दूसरे जो टैक्टिकल इन्वेस्टर्स है जो इंटरेस्ट रेट साइकिल को प्ले करना चाहते हैं उनके लिए डायनामिक बॉन्ड फंड कैटेगरी बहुत ही महत्वपूर्ण है at this point of time.
बिल्कुल देवांग, बहुत बहुत धन्यवाद आपका समय देने के लिए आज और बॉन्ड मार्केट पर और ब्याज दरों में बढ़ोतरी को लेकर अपने व्यूज शेयर करने के लिए हमारे साथ बहुत बहुत शुक्रिया आपका। चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन आप बने रहिए हमारे साथ, खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहे।